हलो एंड वेलकम मेरा नाम है चैन रस्तोगी मैं हूँ सान्या और अब एबीपी न्यूस पर होंगी अंकट की बाते अंकट है एबीपी न्यूस का ओरिजिनल वीडियोस प्लैट्फॉर्म और अगले आदे घंटे में हम आपको वो कॉंटेंट दिखाने वाले हैं जो अंकट क पर हर वीक हम मिलते हैं एक सोशल मीडिया स्टार से और इस वीक सोशलाइज पर फीचर हुए फेमस कॉंटेंट क्रियेटर सतीश रे देखिए उनका इमांदार इंटरव्यू की गंदी बात सबसे मुझे यह लगती है कि उसमें आप सतीश रे नहीं है अब इस शो की कोई ग जब गाइस पूरा बाडम बार गाइस मैं उन लड़कों से अट्रक्ट होता हूं जो मेरको रिजक्त करेंगी यह फिर जो मेरको नहीं मिलेंगी यह ना बहुत टॉक्सिक जिए अप मैं आपको सिचुएशन देने वाली हूं आपकी चारिक्टर्स के साब से आपको से रिया करना है करना है कि इए थे किया हाओब सच्ट ग्लंड रियाट इस मोशी तो खेम लुछ सब्स्टाइब लॉट टो लॉटे ओ प्रोम गैजब अड़ी पेड्रोल गैज अच्छा वड एमान रगें टो आपको लॉटार टॉटे का ना की तुटर के दिखा ना के रागें तुटर के तुटर के तुटर के यार वा रिप्र वाहिए किसे बढ़ें कि मालूम्यर अमिक्रोन आगया है अगर से बाहर मत निकलो हमें भी अभी ओमिक्रोन हो रखा है यह फिर भी हम करने है ऐसे डर गया ना यही होता है वांदर्शन में आपको यही बहुत रिया लोता हूँ अगर कोई इंसान है जो से मूव ओन करना है तो मोटिवेशन महेश्र क्या अड्वाइस देगा यह तो वीडियो भी बना रखे है मैंने कुछ करो जिंदिगी में माव आपने इसलिए पैदा किया है यू प्यासी की तिहारी करो फॉर्म बरो यह वो फलाना दुकाना अब कट्टू बात्रूम में नस कातने की धंकी देयर है अपनी गलफेंट की फ अश्ट की अख़ा है यह झाल ह सकते है यह कवे पर दियो फो यह प्रिया फिर यह फॉर्म रख प्रिया है यह झाल मूझई इसलिए नव करना और दोन सब्सकाने करना आउं डिवी आपको छोड़ोड सेखें़ पैपको करना यह टॉर्म वेंट रूर्म पेटोल है कंवले या न में नाम यहाईर किसी लड़की को कि तुमने मेरा दिल थोड़ा हम वह नी है लेकिन एनसर तो है ciao एक सिप तो ले लो, हिए तो आपको लग रहा ह Parent अचा बॉटम अब करना हम नेक्स ते एक फीमेल क्रीटर बताओ तो आपको होट लगती है यार ऐसे निबता सकता है लिगी गार्ट होट में तो होट इस लाइक अच्छाई मतलो फ़ॉनी लगती है मजा होट अब अच्छाई अच्छाई नहीं आप अपना नाम नहीं ले सकते हूं कोई होट लगता है नहीं आपको अच्छाई सबसे ओवर रेटेटर कौन है इंडिया में हम नाम ले सकता हूं लेकिन अलोग कोई लगता नहीं अबर यह सकता है यह कम ओन थोड़ा फायर यह ने ऐसे नहीं गरेंगे बॉटम्ज अप करो फिर यह बॉटम्ज अपने चाई की चुस्की ले रहें वाप वाई तुमने कोश्टेंस क्या रखे हैं मतलब तुम चाते हो कि मतलब हम ना चले इंडस्ट्री में ना इंसान और गिरगेट के बाद मार्केट में कुछ नया आया है जो रंग बदलता है बिल्कुल वीवो ने लॉंच किया है प्रीमियम सेग्मेंट कलर चेंजिंग फोन वीवो वी 23 प्रो 39,000 वाले प्राइस सेग्मेंट के इस फोन का honest review दे रहे हैं आयाज आज टेगी डीजी में मैं आपके लेकर आया हूँ वीवो वी 23 प्रो पिछले अफते फोन लॉंच हुआ है और आज इसी का review करते हैं सबसे मेले बात डिजाइन की कर लेते हैं कॉस्ट यहां पर वीवो ने इस बार कुछ अलग दिया है और वो है color changing fluorite AG class जब sunlight या फिर UV rays इसके back panel पर पढ़ती है तो फोन का जो back panel है वो blue हो जाता है और यह effect काफी वक्त तक रहता है that's why it's called a color changing smartphone similarly अगर आप back panel पर को stencil use करते हैं और उस पर UV rays डालते हैं तो stencil का जो effect है वो भी back panel पर आएगा and it will stay there for some time even though इसे user experience पर कुछ खास फरक नहीं पड़ता है but it's interesting and you can play around with it पैसे back panel पर आपको बड़ी smooth meta finish यहां पर मिलती है और phone देखने में premium लगता है but I like more about this Vivo V23 Pro की यह काफी slim और light weight है 178 grams to be exact और it's very comfortable to hold now let's check its display so यहां पर है 6.56 inch की super AMOLED display Vivo ने यहां पर curved display यूज़ की है which looks more premium screen काफी bright है as you'd expect in a premium segment phone और colors भी display पर अच्छे आते हैं काफी पंचे colors मिलते हैं और curved screen पर जो accidental touch का इशो अकसर आता है वो भी मुझे यहां पर देखने को नहीं मिला so it gets a thumbs up but I don't like this notch here इसकी वज़ा से phone थोड़ा सा dated लगता है अब बात camera की so Vivo ने पिछले कुछ दिनों में camera पर काफी काम किया है और यह दिखता है V23 Pro में 108 Megapixel का triple camera setup दिया गया जो अच्छे photos क्लिक करता है with great details colors यहां पर natural आते हैं अच्छे आते हैं selfies के लिए 50 Megapixel का jewel camera है और front पर दो soft LED lights दी गई है for glowing selfies वैसे V23 Pro के camera का in-depth review आपको uncut YouTube चैनल पर मिलेगा प्रोसेसिंग पार में भी V23 Pro is no slouch Dimensity 1200 के साथ Vivo यहां पर गया है और daily usage में इस पर seamless experience आपको मिलता है without any lag whatsoever इसके लावा बैटरी 4300 mH की है और एक बार full charge करने पर phone easily एक दिन का backup दे देता है on moderate to heavy usage so V23 Pro seems to be a great package by Vivo in premium segment वैसे COVID-19 के दौरान smartphone usage का एक lingering effect भी हमारे relationship पर हो रहा है according to Vivo's switch off campaign survey हमारी रोज मर्रा की जिंदगी में अब हम 32 परचन ज्यादा अपना time smartphone पर बिताए लगे है almost 6.5 गंटे on an average also you'd be surprised to know कि survey में 94% लोगों का कहना है कि smartphone उनकी body का हिस्सा बन गया है जिसको they can't separate from themselves इससे relationship पर बुरा impact पढ़ रहा है पिछित्व पसंद लोग family के साथ बैठे हुए smartphone यूज करते हैं इससे बच्चों पर बुरा असर पढ़ रहा है survey में पार्ट लेने वाले खरीब 90% parents का कहना है कि increased smartphone usage की वजह से उनके बच्चे aggression के symptoms दिखाने लगे हैं और बच्चों में acceptable social and moral behavior कम होते जा रहा है सो इन जा बातों का भी अब ख्याल रखें बीवाइस वाल यूज यू स्मार्पोन आज कल बॉलिवूड लगाता 90s के गानों के रिमिक्स बना रहा है पर तुम्हें लगता है सान्या कि बॉलिवूड रिमिक्स में आज कल वो बात है मेरे लिए तो original songs ही best हैं लेकिन 90s की OG Raveena Tundan का इस बारे में क्या कहना है बैक्स्टेज बाते में उनसे पूछा Mayang Shekhar ने A fantastic song fantastically performed by Alia and Sid in Kapoor and Sons लड़की beautiful कर गई छूल is also now people think it's my song because it has that one line मतक मतब जैसे Raveena Tundan, wherever I go now that song is played for me and I tell people but that is Alia's song Hello and welcome, मैं हुमायंग Shekhar, आप है ABT Uncut में और मेरे साथ है एक actor जो पिछले तीन दशक से Bollywood star रही है और 2021 में you can call her a debuting actress all over again on an OG platform Raveena Tundan, thank you so much हमाय सा जुनने के लिए That's so sweet, real sweet introduction, in fact Salman also said the same thing, I had gone for the promotions of AranyaCon Big Boss and Salman ने भी वही का ही सेंग मैंने 91 में एक नही actress को debut कर राया था और आप लोग के सामने लाया था और अब मैं नहीं actress को debut कर रहा हूं on OTT platform so yeah that is that was pretty cool but I think pandemic की वजए से हमारी theatre owners ने तो बहुत सफर किया ही है and अभी तक सफर कर रहे है I think that's the only business that has not been able to revive that well and I think they have only gone through losses because the minute the restaurants opened up they were you know running packed in fact I was talking to a few hoteliers and they were telling me that you know hotels have become so busy like they have not even been that busy before the pandemic hit I think just people were waiting for that outlet unfortunately I think people are still a little wary of entering the theatres uh with you know all kinds of safety protocols still in place but uh I'm sure I hope that the businesses pick up because if you go to see our single theatre owners have suffered so much that they've been paying salaries trying to keep the upkeep of the cinemas in the past two years and so many of them have shut down so that has been a very very sad situation for our industry now time is your mood and good food good mood today and this week we have reached Delhi famous five-star Taj Mahal hotel where the third edition of cooking up a tale check the mic and make sure it sound right boy is the is the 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 there that वे तो ग्रांट पर ग्रांट होता जा रहा है I mean, what, tell me something, कि यासा लग रहा है एक्स्पिरिस्ट Okay, so Chan, thank you very much और तुम कहरो हो कि तुम तीसरी बार हा रहा हो that means, which is very reassuring which means that it is, the popularity is just leading the concept and definitely concept has evolved It's really lovely, incredible food I had the opportunity to try to cook a little bit I mean, we were sort of, you know, celebrity cooks I wouldn't call myself celebrity, but that was fun but enjoying the food from the real cooks here was amazing I mean, really a fantastic spread and beautiful weather I mean, I can't believe they organized such an amazing sunny day It's supposed to be winter, but, you know, if you don't have sunglasses on you're getting too hot Good for a good mood Absolutely, absolutely, no, it's wonderful Really, really nice mood here today, so, yeah Bahaat Dhaniawad So, these are all the videos and also a lot of trending content For watching the whole video, you can follow us on YouTube, Facebook, Instagram At the rate, ABP Uncut, our social media handle You can follow us on YouTube, Facebook, Instagram We can follow you on YouTube, Facebook, Twitter, Instagram At the rate, ABP Uncut, our collection of guestsets book we can follow you on YouTube and will choose from a bookstore